हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी स्वागत आप से विकावी में रिट्रीव चनल जंगली वेंडिज में जहां पर हम आपको एक से बहतरी जानकारिया देते रहते हैं हैं दोस्तों किसे ना किसे बिमारी से घरस्त रहता है जिसकं सब्सक्राइब और मिला अगर्षपा सब्सक्राइब से बिकाश जाता है तो आहिरुवेद को अपनाए और स्वस्त रहे आज जिस पोदे के बारे में हम आपको जानकारियत देने जा रहे हैं वह पोदा हर जगह पायने वाला पोदा है यह पोदा अमेरिका अफेरिका और एसिया के बहुत पर देशुआ में बहुत आयत में पाजाता है यह इसको में अनेक अनेक नामके चाना जाता है ही हिंदी इसको फिषष परा गधवर पूर्ना और स्वेथ पुनरनवा और संस्कैने पुनरमा गुजराती में साटमुडी मराठी में चनद मीमें मचूवनी चांक्य कानियू सिर इसके जो गुन होते हैं वो चरपरा, कसेला, वायू, विस, एम, उदर पांडो रोग नासक होता है ये पुनरनवा यानि साटी साटी यह एक लगबग हर जगर पाया जाने वाले ओस दीपोदा है ये बेल के आकार में धर्ती पर फैला होता है इसके जो फूल होते हैं वो गुलाबी और स्फेद रंगे होते हैं इसकी बेल काफी वड़ी हो जाती है यह बरसाती मौसम में बहुतायत में उखता है, गर्मी में लगवक शूख जाता है, साइन्टिफिक सोद में यह देखा गया है कि इस पोद में अधभूत ओस दीगुन पाए गए हैं, इसकी जड़ों में आईसो फ्लेवनाइड से तत्व पाया जाता है, जिसे एंटी इंफ्लेमेशन, डियूरेसिस, एम एंटी डायवेटिक हिप्पो प्रोटेक्शन, एम इम्म्यूनो मॉडूलेशन कुन भी पाये जाते हैं, आपने भी कभी न कभी इसका रायता या सबजी खाई होगी, इसका स्वाद पालक के जैसा नमकीन होता है, पत्ते गोलाका इसके अने को प्रियोग हैं, तो जानते हैं इसके कुछ प्रियोगों को, पहला जो प्रियोग है इसका वो पीलिया में देखा गया है, पीलिया में ये बहुत कारगर पाया गया है, पीलिया में इसकी जड़का जो चूर्ण होता है, उसका सेवन करने से पीलिया रोग में ब योग है इसमें एंटी कैंसर गुन भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जिसके कारणी ये कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकता है और काफी हद तक रोक लगाता है क्योंकि इस मर्ज की कोई अंग्रेजी दवा उपलब्द नहीं है इसलिए आयरवेध ही एक मात्रा ऐसा सहारा है जिसका सहारा लेकर क्या आप भात्तक रोग से बच सकते हैं इस को रोक लगा सकते हैं तीसरा इसका जो गुन है वो मोटापा को कम करता है इसमें एंटी ओबेसिटी ब्लड कीुरिफिकेशन करने के गुन होते है इसलिए ये नहींत्रूरण तरहिके से वजन को कम करता है भूद जो जाए तो जल्दी से कंट्रोल नहीं होता लेकिन ऐर वेत्वेड है जो इसको जड़ से ख़्सक्तम कर सकते हैं को कंट्रोल कर सकते हैं एक वेगानिक आफ सोध में आचके ब्लिख सोध ऑपो हैं यर एक और गार अफ। के लिए पिसंपर ब Fiona Diயogi Kao काफी अच्छे गुन पाए गए हैं इसके रस को आँखों में जब infection होता है तो डाला जा सकता है इसका रस आँखों में डालने से जो इसमें एंटी माइक्रोवियल गुन होते हैं उसके कारण आँखों के जो प्रेशानियां उनको दूर करता है अगला जो गुन है तनाव इं इसके ताजी सब जीवन आगर खा सकते हैं तो आपका जो तनाव या स्ट्रेस है उससे निकलने में आपको ये बहुत मदद करता है अगला जो गुन है इसमें लीवर की जिनको समस्या है इसमें भी बहुत फाइदेमन देखा गया है ये राम बाना उस देल लिवर रोगों क इसमें हेपेटो प्रेटेक्टिव गुन पाये जाते हैं जिससे लीवर की रक्षा की जाती है इसलिए इसमें ये लीवर डेमेज को बहुत प्रभाव साली तरीके से कंट्रोल करता है अगला जो गुन है इसका तवचा रोगों में तवचा रोग में इसके ठीक करने की ताक या फूट जाता है और आपको पड़ा फंशी में आराम आता है अगला अस्थमा में इसका जो सब्जी है उसको खाने से आपकी जो खासी और बल्गम को रोकता है ये बैक्टिरिया जो मारता है इसलिए अस्थमा में भी ये बहत्तकारगर देखा गया है अगला प्रियोग इसलिए ये बलड को फ्यूरिफाई करता है और इसमें एंटी एजिंग भी पाए गए हैं तो आपके जो तुच्छा पर जुरियां मगरा पड़ना है उनको भी कम करता है अगला जो प्रियोग है पत्री में इसका देखा गया है कि इसमें सेवन करने से मुत्र खुल कर आता है और मुत्र की जलन को भी शांत करता है इसलिए इसमें पत्री को बनने की प्रिक्रिया को भी रोकता है धातु रोगों एम सरीर की गर्मी में भी ये बहुत फाइदेवन पाया गया है इसके परियोग से धातु पुष्ट होती है एम सरीर की जो गर्मी होती हो शांत होती है और आप विरियमवान बनते हैं तो दोस्तों ये कुछ परियोग जो मैंने बताए ये बहुत कारगर परियोग है और ये पोदा आपको आसानी से उपलब्ध हो जाता है अगर आपको इसका चुन परियोग करना है तो वह भी बाजार में ओनलाइन आप खरीद सकते हैं तो अग परियोग कैसे करना है इसका परियोग पानी के साथ सुबस से हम आप एक चमत ले सकते हैं और श्याम को दूद्ध के साथ दूद्ध के साथ हैं इसको अप बहुत ही अच्छे गुन पाए जाते हैं इसमें ये खून की कमी को भी पूरा करता है और मासिक ध्रम की जिनको समझ्चा है लेडिज को उनकी जो मासिक ध्रम की सारी समझ्चा आइज परियोग से दूर हो जाती है और इम्मुनिटी बूस्टर भी यह पोदा है इसके प्रियोग से आपकी इम्मुनिटी बेहतासा बढ़ जाती है वैसे तो इसको अईरवेद में बहुत से गुण है और गुणों के घंडार है यह और किसी अगले वीडियो में आपको फिर से बताएंगे तो किसके बहुत जादा प्रियोग हैं तो दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो और आप चैनल नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नेक्ट वीडियो में तब तक लिए जाहिन नमस्कार